Begusarai में मानवता को तार तार कर देने वाला मामला सामने आया है। दरअसल भगवानपुर थाना क्षेत्र के मखवा गांव से एक तस्वीर सामने आ रही है, जिसमें महज 4 धुर जमीन के लिए दबंगों ने दो भाइयों पर जानलेवा हमला कर दिया। दबंगों ने एक को तलवार से काटकर जख्मी कर दिया तो वहीं दूसरे को घसीटते हुए अपने घर ले जाकर पहले बंधक बना दिया और फिर उसके हाथ पैर बांधकर घंटों जानवरों की तरह पीटता रहा। हद तो तब हो गई जब पीड़ित पक्ष ने पुलिस को सूचना दी और इसके बावजूद भी अब तक उन दबंगों के खिलाफ पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की है।
मेरे साथ घटना हुई, मैं गया हुआ था बाबा धाम। उस बीच में मेरे पत्नी को लोगों ने मारा, बच्चे और पत्नी को। हम बोले जाके थाना में इंफॉर्मेशन दीजिए, वहाँ से आएंगे और ले जाएंगे। उससे पहले भी हम आवेदन दिए हुए थे थाना में, उससे पहले भी हम आवेदन थाना में दिए हुए थे ज़मीनी विवाद लेके। घर बना रहा था तो थाना वाला एक बार आए थे, वो आके बोले बनाना नहीं है, जब तक नहीं तो होता है तब तक नहीं बनाना है। फिर भी नहीं माना, वो बनाते रह गया। तो मेरे दीवार में सटा के फिर अब पिलर ढाल दिया है। तो हमने पत्नी गई बोलने के लिए अभी हमारा पति नहीं है, आएंगे उसके बाद कुछ कीजिएगा। तो उसी बीच इसको मारा सब मिल के। तो हम बोले जाके थाना में रिपोर्ट लिखवाओ। कि गई थाना में कहने के लिए, रिपोर्ट ले गई तो बोला भाई कागज़ तुम्हारा ठीक से लिखा हुआ नहीं है, दूसरा कागज़ लेकर आओ। तो आया थाना वाला और यहाँ कह के मना करके चला गया। फिर आरोपी मतलब कि जो हम जब वहाँ से बाबा धाम से जब आए हैं तब हम खाना वाना खा के आराम कर रहे थे घर में 3 बजे करीब। वो लोग सब सभी मिल के आया हल्ला करते हुए और कहता मादर चोर निकलो घर से, नहीं तो मार देंगे। तो घर कहते हुए घर में घुस गया और मारने लगा। हम भाग गए, दूसरे घर में जाके छुपे। मेरा भाई को पकड़ के घसीटते हुए ले गया, वो अपने घर में छत से लटका के रस्सी से बांध के उसको पीट रहा है। जो मीडिया साहब आपको हम दिए हुए हैं, देखिएगा क्या सही है और क्या गलत है। और थाना अभी तक थाना भी फ़ोन किए थे, थाना आया, मेरा भाई को वो छुड़ा के ले गए, लेकिन दोनों आदमी को ले गए, लेकिन कार्रवाई अभी तक उस पर कुछ भी नहीं हुआ है। तो गुहार मंत्री सब आए थे, गिरिराज मंत्री सब आए हुए थे वीरपुर सभा में, वहाँ भी गए थे। तो मंत्री साहब बोले भाई कौन है इनका थाना, वहाँ थी कीजिए। तो वो वीरपुर थाना बोले मेरे क्षेत्र का नहीं है सर, भगवानपुर थाना क्षेत्र का। तो बोले फ़ोन कीजिए उनको। तो पता नहीं फ़ोन किए या नहीं किए, लेकिन उस पर कोई अभी तक कार्रवाई नहीं हुआ है। विवाद 10 दिन से चल रहा है, हम आवेदन थाना में दिए हुए थे। और वो लोग का नाम है प्रदीप महतो, लेकिन सिंह लिखाते हैं, कोयरी है कुशवाहा, और राम लगन महतो, और राम लगन का लड़का मिलन, और राम उचित महतो, उसका बेटा है विकास कुमार, उसकी माँ है शोभा देवी, और प्रदीप महतो, और मुख्य विवाद ये सभी भाई हैं, सभी भाई मिल के मारा है, सभी में एकजुट होकर तलवार लेके आया है, काटने लगा, हमको काट दिया, हम जान बचा के भागे। हमें देख लीजिए वीडियो में मेरे भाई को घसीटते हुए ले गया है अपने घर में, छत रस्सी से बांध के छत में लटका के मार रहा है। इसमें घायल 3 आदमी मुख्य रूप से घायल हैं। हमारी पत्नी को चोट लगाई भी, बेचारी भाग गई जान बचा के घर छोड़ कर। अभी तक हम लोग घर नहीं गए हैं, सब जान बचा के हम बाहर बाहर ही रह रहे हैं, जाएंगे कहीं हत्या न कर दे। वहाँ हम एक ही जाति से हैं, नोनिया जाति में एक ही घर है मेरा। पहले मेरा घर नौला था, वहाँ से ज़मीन नहीं रहने के कारण हम उस घर गांव में जाके ज़मीन लेके घर बनाए हुए हैं। मेरा ज़मीन 19 धुर खरीदे थे, जिसमें 15 ही धुर ज़मीन मेरे पास है और 4 धुर ज़मीन वही लोग की रखा हुआ है। उससे पहले भी समाज लोग बोला नहीं तुम्हारा कम है तो इस जगह सबको ज़मीन है, कंप्रोमाइज़ करो। तो एक आदमी के साथ कंप्रोमाइज़ किए तो 10,000 रुपया उसको दिए, बोले नहीं 19 धुर में ज़मीन 15 धुर है, 15 धुर में भी 10,000 रुपया दूसरे को दिए। वो भी सरपंच मुखिया सब उसको कहिएगा लेटर मेरे पास बना हुआ है, वो भी हम आपको देंगे। और जो विरोधी पार्टी है हम उसको बोले भाई हमारा ज़मीन तो कम ही है, अब काहे हमारे साथ ऐसा ऐसा कर रहे हैं। बोलता है तुमके साथ हम कर जो करना होगा करेंगे।
दबंगों ने उनकी एक कट्ठा जमीन में से 4 धुर जमीन को हड़प लिया था। कई बार पंचायती होने के बावजूद भी दबंगों ने उनकी जमीन वापस नहीं की। इस दौरान रामप्रीत ने जब जमीन की मांग की तो मौका पाकर आरोपी रामप्रीत के घर में घुस गए और रामप्रीत की पत्नी को पीटने लगे। इतने में ही रामप्रीत जैसे ही भागने लगा तो आरोपियों ने उन पर तलवार से हमला कर दिया। किसी तरह रामप्रीत ने छिपकर अपनी जान बचाई तो वहीं आरोपियों ने रामप्रीत के छोटे भाई को घसीट कर ले गए और वारदात को अंजाम दिया।
उनको पति ने से वहाँ से आए थे बाबा धाम से, खाना खा के सोए हैं, देवर भी सोए हैं और सब हल्ला करते आए हैं। हम लोग भागे और ये सब पकड़ा गए, मारने लगे, घर से खींच के ले गए हैं। तलवार से मेरे पति काट दिया है और मेरे देवर के खींच के ले गए हैं, रस्सी से उल्टा हाथ बांध कर और मार रहे हैं।
तस्वीर में स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है कि किस तरह दर्जनों लोगों के सामने आरोपियों ने पीड़ितों की पिटाई की है। इस मामले को लेकर पीड़ितों ने पुलिस से न्याय की गुहार लगाई है, लेकिन बावजूद अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई और अपराधी खुलेआम घूम रहे हैं। Punjab Kesari टीवी के लिए Begusarai से संतोष प्रसाद की रिपोर्ट।